नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका Magnet Brains पे, India best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. Students, Magnet Brains के माध्यम से आप सिर्फ न, न सिर्फ अपने स्कूल एग्जामिनेशंस बल्कि बोर्ड एग्जामिनेशंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स यानी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। सर लेकिन आपकी शक्ल को देख के लग तो नहीं रहा है कि आप निःशुल्क पढ़ाते होगे। देखो, I understand your feelings but actually we don't take any fees. हाँ, अगर आप हमें फीस के माध्यम से या फिर कुछ आप गुरु दक्षिणा देना ही चाहते हैं तो एक काम करिएगा, जब भी कोई आप Magnet Brains का सेशन देखें, कोई टीचर आपको कुछ पढ़ाए, आपको कुछ अच्छा लगे, तो उसे प्लीज़ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करें, ठीक है। ये हमारे लिए सबसे बड़ी गुरु दक्षिणा होगी, इससे बड़ा कुछ नहीं होगा, ठीक है। चलो, आज के सेशन में अपन differentiation देख रहे हैं कुछ अलग टाइप के फंक्शंस का, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, differentiation पढ़ते तो हैं लेकिन एक बार में सारे कर दोगे तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे, तो अपन उसको टॉपिक के हिसाब से डिवाइड कर देते हैं। तो आज के सेशन में जो टॉपिक कवर होगा वो होगा derivatives of exponential and logarithmic functions. Clear है ये? इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं सर। चलो अब देखो यहां पे, अब तक आपने अगर x की पावर फाइव है, ठीक है, यानी वेरिएबल की पावर कोई नंबर है, इसका differentiation किया है, लेकिन आज अपन जो देखने वाले हैं उसमें अपन exponential functions की बात करेंगे, जहां पे किसकी, जहां पे कांस्टेंट वैल्यू की जो पावर है वो है एक वेरिएबल, ठीक है। तो ये वाला मामला नॉर्मल मामलों से अलग हो जाता है। वैसे आपके पास ऐसा भी केस आएगा जहां कांस्टेंट की पावर कांस्टेंट है, फॉर एग्जांपल, तो ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, इसका differentiation हो जाएगा जीरो। पर लेकिन अगर कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल आ जाए, जैसे फाइव पावर एक्स हो गया या मान लो ई पावर एक्स हो गया, अब भाई ये तो है, है तो ये भी फंक्शन ही, तो फिर इसका differentiation करना भी हमें आना चाहिए। तो यहाँ पे हम वही सीखेंगे कि अगर इस टाइप के कोई फंक्शन होते हैं तो उनका differentiation क्या होता है। जैसे यहाँ पे देखिए कि लिखा है सबसे पहले ऊपर आपके सामने कि derivative of e power x is e power x for all x belonging to R. अगर आपकी पावर एक रियल नंबर है तो उसका डेरिवेटिव ई पावर एक्स का ई पावर एक्स ही रहेगा। ये है उसका प्रूफ, जिसमें हम यहाँ पे वो जो फर्स्ट प्रिंसिपल है उसके तहत जब सॉल्व करेंगे तो आंसर में हमें ई पावर एक्स मिल रहा है। प्रूफ आपको प्रोबेबली याद करने की जरूरत नहीं है, आप बस जो रूल है उसको अच्छे से समझ लीजिए और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। Good to go, yes sir. चलिए यहाँ पे स्क्रीन क्लियर होगी।
नेक्स्ट पॉइंट है, अगर लॉगरिथमिक फंक्शन है, जैसे यहाँ पे दिया है लॉग ऑफ एक्स का डेरिवेटिव ढूंढो, तो इस केस में आपका जवाब क्या आएगा कि भैया derivative of log of x is one by x where x is greater than zero. Log of x का डेरिवेटिव होता है वन बाय एक्स। ये रहा प्रूफ, जहां पे हमने फर्स्ट प्रिंसिपल का इस्तेमाल करके और सारे कॉन्सेप्ट्स को समझ के अपना आंसर बताया कि लॉग ऑफ एक्स का डेरिवेटिव होता है one by x. Again proof आपको याद करने की जरूरत नहीं है, this is just for reference कि भैया हम कोई रैंडमली अंधेरे में तीर नहीं चला रहे हैं प्रभु। एक्चुअली लॉग ऑफ एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स होगा। तो आपको बेसिकली क्या करना है, ये सारे नियम कायदे कानून याद रखने हैं, और याद करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है भैया, प्रैक्टिस। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा आपको रूल्स क्लियर रहेंगे और आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। अब कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि आपको यहाँ पे याद होने चाहिए, जैसे अगर मान लो आपको ए पावर एक्स का डेरिवेटिव कोई बोल दे, जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया था फाइव पावर एक्स, तो उसका डेरिवेटिव होता है भैया ए पावर एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, तो देखो यहाँ पे लिखा है ए पावर एक्स का डेरिवेटिव होता है a power x log a. अब देखना यहाँ पे क्लैरिटी आपको होनी चाहिए, x power something, x power a यानी x हो गया वेरिएबल, x हो गया a हो गया आपका कांस्टेंट वैल्यू, ठीक है। X पावर a का डेरिवेटिव कोई पूछेगा तो आप बोलोगे a इंटू एक्स की पावर a माइनस वन, ठीक है। कोई आपसे पूछे a पावर a का डेरिवेटिव तो ये कांस्टेंट वैल्यू है जीरो। कोई आपसे पूछे a पावर x यानी कांस्टेंट वैल्यू की पावर में वेरिएबल, तब आपका डेरिवेटिव होता है a power x log a। Clear है ये? जी सर, कोई दिक्कत यहां पे जरा सी भी नहीं सर। इन तीनों का फर्क आपको समझ में आना चाहिए, कहां वेरिएबल है कहां कांस्टेंट है, ठीक है सर। अगर x पावर x आ जाए तो अच्छा सवाल है, x पावर x आ जाए तो क्या करेंगे, अब उसको भी अपन आगे जाके कभी ना कभी एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। प्रोबेबली आपके सिस्टम में या आपके पूरे कॉन्सेप्ट में जो रूल्स रेगुलेशंस दिए हैं वो अपन यहाँ पे खत्म करेंगे, है ना, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारे और रूल्स रेगुलेशन थे जो कि आपको नहीं पढ़ाए गए हैं, ठीक है, क्योंकि आपका सिलेबस का स्कोप लिमिटेड है। अब ये देखिए derivative of log x to the base a, अब यहां पे देखना दोनों में फर्क क्या है, जो पहले दिया था यहां पे लॉग x दिया है लेकिन कुछ बेस नहीं लिखा है, तो वहां पे बेस आप क्या मान लेते हैं, प्रोबेबली e मान लेते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे जब आपको कुछ उसके अलावा कोई अलग बेस दिया है तब आप क्या बोलते हो, derivative x log a। So it depends a lot की बेस क्या है। अगर कुछ नहीं लिखा है तो बेस ई मानते हैं, उस केस में आपका आंसर क्या आता है, उस केस में आंसर आता है वन बाय एक्स। लेकिन यहाँ पे log x to the base a है तो आपका जवाब होगा x log a। क्लियर है ये मामला, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर। चलिए, तो लॉग के साथ आपको बेस भी चेक करना होता है जब भी आप डेरिवेटिव निकालेंगे।
ठीक है, अगर मॉड ऑफ एक्स हो जाए तो, तो log of mod of x का डेरिवेटिव होता है वन बाय एक्स, जैसा कि आपने अब तक देखा है कि log of mod of x का डेरिवेटिव होगा वन बाय एक्स। लेकिन यहाँ पे आपको ज्यादा क्या मिल जाता है extra as compare to normal जो अपने लॉग ऑफ एक्स का देखा था। तो रुको मैं आपको पीछे लेके जाता हूँ, बहुत सिंपल सा कंपैरिजन है। देखो यहाँ पे x ग्रेटर देन जीरो, मतलब अगर आप लॉग वाला फंक्शन है आपके पास तो उसकी वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए। लेकिन जब आप मॉड लगा देते हैं तो आपकी जो रेंज, आपका जो डोमेन है उसको आप और ब्रॉड कर सकते हैं कि आपने कहा x जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, बाकी सारी वैल्यू चलेगी। तो यहाँ पे नेगेटिव भी आपके पास आ गया एज ऑप्शन, बिकॉज आपने मॉड का यूज कर लिया है, क्योंकि मॉड उस नेगेटिव को पॉजिटिव बना देगा लॉग के अंदर। ठीक है, चलिए अगर यहाँ पे आ जाए आपके पास log of mod of x with a base a, तो बेस ए का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, that is one upon x log a। ठीक है, क्लियर है ये मामला? जी सर। अब पिछले वाले और इस वाले में फर्क क्या था? यहाँ पे आपका कुछ नहीं दिया था, लॉग का बेस क्या है तो जिसको हम ई मानते हैं वो ले लेंगे, पर यहाँ पे आपको उसके अलावा कोई और बेस दिया है तो उसका ध्यान रखना है। कुल मिला के बात का सारांश यही है। चलिए कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे पास जिनको हम यहाँ प्रैक्टिस करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, है ना, क्योंकि जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक कोई भी थ्योरी आपको आधी ही समझ में आएगी। अब आपका एफ ऑफ एक्स यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एफ ऑफ एक्स है five power x which is a number with a power in variable plus log x। अब रूल के हिसाब से हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो d by d x of f of x would be equal to d by d x of five power x, ठीक है, यहां आपने लगाया bracket five power x and यहां पे आप प्लस कर दोगे d by d x of log x। ठीक है, चलिए ये क्लियर है जी सर, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे आप देखिए इधर तो एज इट इज रहेगा, कुछ ज्यादा होना नहीं है, तो d by d x of the function would be equal to five power x का आपको यहाँ पे याद करना पड़ेगा कि नंबर की पावर वेरिएबल हो जाती है तो डिफरेंशिएशन कैसे होता है। तो सर हमने यही सीखा है कि the expression is as it is, that is five power x, लेकिन साथ में मल्टीप्लाई हो जाता है लॉग ऑफ फाइव, राइट, ये क्लियर है जी सर। प्लस लॉग एक्स अगर कुछ बेस नहीं दिया है तो आप लिख दोगे वन बाय एक्स, क्योंकि अगर बेस नहीं है तो हम क्या मानते हैं, बेस क्या होगा इसका, बेस होगा ई, तो उसके हिसाब से आपका आंसर आएगा वन बाय एक्स। तो five power x log five plus one by x हमारा डेरिवेटिव हुआ गिवन क्वेश्चन का। अब अगर रूल याद नहीं होगा तो कंफ्यूज हो जाओगे, रूल याद रहेगा तो विद इन टेन टू फिफ्टीन सेकेंड्स आपको आपका आंसर मिल गया।
स्क्रीन होगी क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका B part, eight power x upon x power eight. अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो प्रोबेबली मुझे क्या करना है, इन दोनों को डिवाइड करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि भैया यहाँ पे आपके पास दो एक्सप्रेशन है, एक ऊपर एक नीचे। तो आपका एफ ऑफ एक्स अगर देखोगे आप तो आपको मिलना चाहिए eight power x upon x power eight. अब यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे सर हमें तो डिवीजन वाला रूल या फिर क्वोशेंट रूल लगाना है, वो भी ठीक है। आप में से कुछ बोलेंगे नहीं मैं इसको प्रोडक्ट रूल से सॉल्व करूँगा, तो देखो उस केस में आपका एफ ऑफ एक्स चेंज हो जाएगा कि it is x eight power x multiplied with what, multiplied with x power minus eight, क्योंकि आप उसको ऊपर ले आए हो, ठीक है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे दोनों रूल से कोशिश करूँगा कि बाय क्वोशेंट रूल, और देखते हैं आंसर सेम आ रहा है कि नहीं हमारा, बाय क्वोशेंट रूल, ठीक है। क्या कहता है क्वोशेंट रूल कि सर एफ ऑफ एक्स हो जाएगा हमारा पहले वाला फंक्शन, अगर हम देख रहे हैं न्यूमरेटर जो होगा वो होगा डिफरेंशिएट और डिनोमिनेटर एज इट इज, तो x power eight into d by d x of what sir, d by d x of eight power x minus eight power x as it is and d by d x of what into d by d x of x power eight, ठीक है, and this is further divided by x power eight का होल स्क्वायर। ये हो गया हमारा क्वोशेंट रूल विच सेज कि न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन करो, डिनोमिनेटर को एज इट इज मल्टीप्लाई करो, देन सब्ट्रैक्ट, डिनोमिनेटर को डिफरेंशिएट करो, न्यूमरेटर का मल्टीप्लिकेशन एज इट इज, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे एफ ऑफ एक्स का आप निकाल रहे हैं डी बाई डी एक्स, तो यहाँ पे लिख दीजिए ताकि लोगों को पता चले हम किस मैथमेटिकल टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। अब eight power x as it is, right, d by d x of eight power x, sorry x power eight as it is and d by d x of x power eight, eight power x is eight power x as it is into log of eight, ठीक है, bracket close, minus eight power x as it is into, अब यहाँ पे आप डिफरेंशिएट करोगे तो एट उतरेगा नीचे और हो जाएगा x power seven whole divide by, अगर आप करोगे यहाँ पे डिवीजन तो आपको मिलना चाहिए x की पावर आठ दूनी सोलह। इज दिस क्लियर? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा सी भी नहीं सर। चलिए बहुत बढ़िया। अब आप देखो यहाँ पे कुछ चीजें जो कॉमन आ सकती है उन्हें हम कॉमन लेने की बिल्कुल कोशिश करेंगे। तो आप बोलोगे dy by d x of f of x should have what? Sir एक तो दोनों के पास x पावर सेवन तक है, इसके पास सात है, इसके पास आठ है, तो हम सात तो बाहर खींच ही सकते हैं, तो x पावर सेवन आ गया बाहर, मल्टीप्लाई बाय एट पावर x की अगर मैं बात करूं तो इसके पास एट पावर x है, इसके पास भी है, तो एट पावर x आ गया कॉमन। अंदर क्या बचेगा sir, x power eight, eight power x दोनों में से कितना आ गया, एट पावर x पूरा आ गया, और यहां से आया x पावर सेवन, तो एक x बचेगा, तो x log एट, ठीक है, माइनस यहां पे आपने क्या खींचना है, यहां पे आपने एट पावर x पूरा खींचा, x पावर सेवन पूरा खींच दिया, केवल एक एट बचेगा। And this is divided by what, so this is divided by x power sixteen. भाई मेरा जो गणित का ज्ञान है वो कहता है कि x power seven x power sixteen में कुछ ना कुछ तो होगा, सात में सोलह में से सात गया तो आपके पास नौ बचेगा, तो जो मेरा फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा सर, वो आना चाहिए यहां पे अगर हम देखें तो एट पावर एक्स इंटू कितना, अब देखो यहां पे आप अगर ये x को बाहर लाना चाहें, क्योंकि सारे एक जैसे टर्म बाहर आने चाहिए, तो इंटू किया आपने x, ठीक है, अंदर आ जाएगा आपके पास log एट, तो भैया इनके पास तो x था तो उन्होंने दे दिया, एट के पास नहीं था पर फिर भी दिया है, तो भैया फिर एक डिवीजन में आ जाएगा बैलेंस करने के लिए, ठीक है, whole divide by x power nine, तो यहां पे भी फिर से एक कैंसिलेशन हो सकता है, ठीक है। कुछ लोग बोलेंगे सर मैं डायरेक्टली पहले ही एट पावर एक्स एट खींच लूं तो, तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, वो मर्जी आपकी है, ठीक है। मेरे को ये दिखा अभी जब मैं ये पूरा काम कर रहा था, तो आप ये भी कर सकते हैं कि x पावर सेवन की जगह सीधे x पावर एट खींच के बैलेंस कर लो। तो अब अगर मैं देखूं तो सिंक में आंसर आएगा eight power x upon x power eight, थोड़ा ऐसा लग रहा है ना कि हाँ सिमिलैरिटी जैसा लग रहा है, और log eight minus eight upon x, ये क्लियर है। ये होगा आपका final answer by quotient rule, जहां पे आपने दोनों को क्या किया है, क्वोशेंट रूल के तहत सॉल्व किया, ठीक है, क्लियर है। अब हम मल्टीप्लिकेशन रूल भी एक बार चेक करेंगे, देखते हैं if we can get the same answer. अब जगह की कमी ना हो इसकी मैं उम्मीद ही कर सकता हूं, बाकी तो अपन ट्राई करेंगे। चलिए ये अपन ने बाउंड्री खींच दी है, इतने इसमें इसमें हो जाएगा तो ठीक, नहीं होगा तो भैया कोई बात नहीं। चलिए हमने लिखा एफ ऑफ एक्स को दोबारा लिख रहा हूं मैं कि एफ ऑफ एक्स जो है मेरा वो हो जाएगा कितना सर, वो हो जाएगा eight power x as it is multiplied with x की पावर माइनस एट। अब इसके हिसाब से अगर मैं सॉल्व करूं तो d by d x of f of x would involve कितना सर, पहला वाला एज इट इज, या आप कह सकते हो कि दूसरा वाला एज इट इज, तो x power minus eight as it is, इसका हम करेंगे डिफ्रेंसिएशन तो ब्रैकेट के अंदर आएगा eight power x into log of eight ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा फिर प्लस, अब की बार 8 power x as it is, क्योंकि वो हमारा पहला एक्सप्रेशन था, और इसमें जो दूसरा है उसका होगा डिफरेंशिएशन, तो माइनस एट नीचे उतरेगा एंड then x की पावर हो जाएगा माइनस नाइन, राइट, क्योंकि आप पावर को एक से कम करते हो तो आठ में से एक कम किया तो माइनस नाइन हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा एलसीएम वगैरह ले लेते हैं, चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं। तो जो नेगेटिव पावर है उसको मैं नीचे लेके जा रहा हूँ, तो यहाँ देखा मैंने eight power x log of eight, ठीक है, upon x power eight, minus था तो वो पावर नीचे आ गई, ये माइनस साइन यहाँ मल्टीप्लाई होगा और आप बोलोगे अब हो गया देखो eight power x plus one, क्योंकि पहले से आठ पावर एक्स था, आप एक और एट ले आए मल्टीप्लीकेशन में, हालांकि वो माइनस साइन वाला है लेकिन हो तो मल्टीप्लाई ही रहा है ना, तो वो हो जाएगा प्लस वन, क्योंकि हमने माइनस साइन उसको बाहर कॉमन भेज दिया, और नीचे आ जाएगा एक्स की पावर नाइन। अब आप क्या करेंगे सर, अगर एलसीएम लेना है तो इसके पास एक x आना चाहिए, तो दोनों x पावर नाइन हो जाएंगे, तो एलसीएम लेना आसान हो जाएगा, ऐसा भी कर सकते हो। या फिर आप अगर ऐसे देखेंगे तो भैया एलसीएम लेना पड़ेगा ही अपन को, तो अपन इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो sir d y by d x of f of x की मैं अगर बात करूं, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा सर, पहले तो दोनों में से एट पावर एक्स कॉमन ले लीजिए, ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप सर अगर यहाँ पे देखेंगे अंदर x log एट, ठीक है, upon x power nine minus यहाँ पे आएगा eight upon x power nine. ये क्या किया आपने, दो चीजें करी मैंने, पहला एट पावर एक्स को दोनों जगह से कॉमन लिया, ठीक है, यहाँ पे प्लस वन था, एक और एट था तो वो रह गया, और यहाँ पे एट पावर एक्स बाहर आ गया, और इधर पे सेम डिनोमिनेटर करने के लिए मैंने x से मल्टीप्लाई किया इस वाले फ्रैक्शन को, ठीक है। तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पे आपने किया है इंटू एक्स। एक काम करते हैं, थोड़ा अलग कलर से लिखते हैं ताकि आपको ध्यान रहे कि अपन ने यहाँ पे एलसीएम लिया है। तो आपने किया इंटू एक्स इंटू एक्स। अब अगर आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपको d by D x क्या मिलेगा, तो sir d by d x of f of x would be equal to eight power x upon x power nine, ठीक है, और यहां हमने लिखा x log eight minus eight, ठीक है, ये भी आंसर करेक्ट है और वो भी आंसर करेक्ट है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इस x को बाहर खींच दूं, ठीक है, या फिर मैं यहाँ पे ये मल्टीप्लाई करने की जगह इस जगह पे कॉमन ही लेता x पावर एट, तो भी मेरा ये वाला आंसर आ सकता था, ठीक है। क्लियर है ये मामला? ये एक तरीका हो गया। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो एक बार देख सकते हैं। दोनों आंसर सेम है, फर्क मैं आपको बता रहा हूं क्या है। फर्क ये है कि ये वाले स्टेप में एलसीएम नहीं लिया जाएगा, बल्कि इसको दूसरे तरीके से किया जाएगा अगर आपको सेम आंसर चाहिए तो।
हम क्या करेंगे, हम एलसीएम नहीं लेंगे, हम चीजों को कॉमन लेंगे। तो जब आप d by d x of f of x करोगे तो आप 8 power x upon x power eight को कॉमन ले लोगे। तो भैया यहाँ से सब कुछ कॉमन आ गया, केवल लॉग ऑफ 8 बचा, आपने लिख दिया। यहाँ पे x power x plus one था, आपने x ही बाहर लिया तो एक 8 रह गया और नीचे एक x रह गया। तो ये आंसर भी करेक्ट है, सेम टू सेम जैसा वहां पे आ रहा है वैसा यहां पे आया। अब आप चाहें तो क्वेश्चन रूल से सॉल्व करें, आप चाहें तो प्रोडक्ट रूल से सॉल्व करें, दोनों ही केस में आंसर सेम आएगा। आपको जो मेथड इजी लग रहा हो आप उससे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो वहां 8 का एलसीएम लेके फिर सॉल्व करें तो भी करेक्ट है, आप चाहें तो सीधे कॉमन ले लें, जो बचेगा उसको अंदर लिख दें तो भी करेक्ट है। डिफरेंशिएशन की सबसे ज्यादा सुंदर बात यही है कि किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक स्पेसिफिक तरीका नहीं है। जब तक कोई बोल ना देखिए क्वेश्चन रूल से सॉल्व करो तो आप क्वेश्चन रूल से ना करके अपने हिसाब से प्रोडक्ट रूल से भी आंसर निकाल सकते हो, आंसर सेम ही आएगा हूबहू। क्लियर है मामला? तो अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार देख लो, क्योंकि मुझे फिर स्क्रीन क्लियर करनी है, so that we can move to our next question. Now our next question would be second question A part की log of x plus under root of x square plus a square. अब यहां पे देखो क्या होगा सर, अगर आपने लॉग वालों का नियम पढ़ा है, मतलब अगर आपने लॉग के हिसाब से कैसे डिफरेंशिएट करते हैं वो पढ़ा है, तो आपका काफी काम हो जाएगा। तो आप बोलोगे f of x is equals to log of bracket के अंदर x plus root of x square minus a square. चलिए अब अगर आप इसका d by D x करने के इच्छुक हैं तो नियम बहुत सिंपल है भैया। देखो चेन रूल हर जगह फॉलो होता है कि पहले जो है उसका आप कर दो डिफरेंशिएशन, तो one upon x plus under root of x square minus a square, ये हो गया जो चेन का अपना लॉग का जो फंक्शन था उसका डिफरेंशिएशन। लेकिन यहां पे काम खत्म नहीं होगा, this would be multiplied by d by d x of log के अंदर जो फंक्शन है दैट इज एक्स प्लस, अब मैंने यहाँ पे लिखने का तरीका चेंज किया, x square minus a square की पावर वन बाय टू। अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे तो आपका कार्य अधूरा है, क्योंकि नियम बहुत सिंपल है कि सारी चीजों का डिफ्रेंशिएशन होना चाहिए और आप धीरे धीरे अंदर की तरफ प्रस्थान करते हैं। आपने लॉग का कर दिया, फिर लॉग के अंदर जो वैल्यू है उसका डिफ्रेंशिएशन करो। जो हमने क्वेश्चन किया लॉग एक्स का अगर कोई डिफ्रेंशिएशन पूछे तो वन बाय एक्स आया, और वहां भी x का डिफरेंशिएशन हुआ था जो कि वन के बराबर था, पर उसका कुछ इंपैक्ट हमारे आंसर पे नहीं पड़ा था, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यू करें अगर हम सिलसिले को, तो d by D x तो यहाँ पे रहेगा f ऑफ एक्स का, इसमें कुछ ज्यादा करने को है नहीं। इधर भी जो हमारा पहला वाला पार्ट है that is as it is, इसमें भी कुछ खास करने को है नहीं, x square minus a square, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे जो आपके पास एक्सप्रेशन है उसको जरा ध्यान देखिए। x का हो जाएगा वन प्लस, पहले पावर का होगा तो आप बोलोगे वन बाय टू, फिर आप बोलोगे जो भी आपका एक्सप्रेशन था उसकी पावर एक से कम कर दीजिए, तो ये आपने किया minus one by two. One by two पहले से था, आपने माइनस वन किया तो माइनस वन बाय टू हो गया। फिर आप एक्स स्क्वायर का करेंगे तो वो हो जाएगा टू एक्स, और आप ए स्क्वायर का करने जाएंगे तो वो कांस्टेंट है तो जवाब आ जाएगा जीरो। चलिए ये होगा हमारा डिफरेंशिएशन प्रोबेबली। अब चीजें यहाँ पे कैंसिल भी होंगे, जैसे कि ये टू एस टू से कैंसिल, तो कुल मिला के मेरे पास क्या बच रहा है मुझे वो भी देखना पड़ा है क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूं तो गणित के लिहाज से मेरे पास बच रहा है d by d x of the function f of x is equal to one upon x plus under root of x square minus a square, ठीक है। और यहां हो जाएगा कितना, तो सर ये हो जाएगा ऊपर वन, यहां पे हो जाएगा प्लस, इधर आएगा आपका x और यहां पे आ जाएगा x के नीचे खाली under root of x square minus a square, ठीक है। एक बात का बहुत ध्यान रखना, बहुत लोग क्या इस वन को भी इसी के साथ ले लेंगे, नहीं ऐसा नहीं करना है भैया। X square minus a square की power minus one by two, minus है तो नीचे आएगा और वन बाई टू मतलब रूट आएगा, लेकिन वो मल्टीप्लीकेशन इन एक्स ही है, बाद में वो प्लस वन अलग है तो उसका ध्यान रखना, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे कंटिन्यू करूं तो भैया मुझे लेना पड़ेगा एलसीएम, उसके अलावा तो कोई खास ऑप्शन बचता नहीं है मेरे पास। बिल्कुल सर, तो जब आप एलसीएम लेंगे तब आपके पास मामला क्या हो जाएगा, तो देखो आप बोलोगे d by d x of f of x should be कितना, सर ये तो एज इट इज रहेगा one upon x plus under root of x square minus a square and this is multiplied with, अब आप एलसीएम ले लोगे वन के साथ तो x square minus a square plus x which is further divided by under root of x square minus a square. <clears throat> मुझे यहाँ पे थोड़ी थोड़ी स्मेल सी आ रही है कि कुछ चीजें कैंसिल होंगी, क्या आपको भी ऐसी फीलिंग आ रही है? हाँ जी सर। तो अगर मैं थोड़ा सा रीअरेंज करूं, प्रोबेबली जिनको ये फील नहीं आ रहा है वो भी आ जाएगा। तो अगर आप देखेंगे पहले पार्ट को एज इट इज छोड़ दो, जैसा था वैसा ही लिखो। दूसरा जो पार्ट है आपका ब्रैकेट के अंदर वाला, उसमें मैं x को लिखूंगा पहले और रूट वाली वैल्यू को लिखूंगा बाद में। तो मल्टीप्लाइड विथ ब्रैकेट के अंदर आप देखोगे x plus under root of x square minus a square. तो इफ यू नोटिस आपका ये वाला हिस्सा इसके डिनोमिनेटर के बराबर आ रहा है।
तो गणित के अच्छे विद्यार्थी होने के नाते आप यहाँ अत्यंत प्रसन्नता के साथ क्या करेंगे, कैंसिलेशन, कि ये पूरा का पूरा न्यूमरेटर इस पूरे के पूरे डिनोमिनेटर से कैंसिल, और मेरे पास आया dy by D x कितना, <clears throat> सब कुछ कट पिट के एकदम बढ़िया सा होके dy by D x या d by d x of the function is equals to one upon under root of x square minus a square. तो एक खतरनाक दिखने वाले सवाल का हमारा फाइनल आंसर केवल जरा सा आया। अब वो तो कोइंसिडेंस वाली बात है, इसमें तो अपन कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। चलिए स्क्रीन अपन क्लियर करने से पहले दो मिनट आपका इंतजार कर लेते हैं, in case you have to take a screenshot, good to go. चलिए स्क्रीन यहाँ पे होगी क्लियर। इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है बी पार्ट में लॉग ऑफ, अरे यार एक्स वन, ये इतना सारा कुछ करना पड़ेगा। अब इसमें देखो प्रोबेबली जो मेरे मन में विचार आ रहा है, क्या हम पहले इसके जो सवाल है अपना उसको रैशनलाइज कर लें, मतलब लॉग के अंदर ही रैशनलाइज कर लेंगे, देखते हैं कितना सिंप्लीफाई होता है, उसके बाद अपन इसको फिर डेरिवेटिव की तरफ लेके जाएंगे। तो लॉग ऑफ हमने यहाँ पे शुरू किया सबसे पहले, देखो root of x plus one plus root of x minus one, ठीक है, is getting divided by root of x plus one and minus root of x minus one. तो अभी मेरी मेहनत पूरी कहाँ लगेगी, इन जनाब का डेरिवेटिव निकालने से पहले इन्हें रैशनलाइज करने में। तो नीचे माइनस है तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे भैया, प्लस से करेंगे, क्या है कि उससे काम आसान हो जाएगा। तो root of x minus one ये था, आपने लगा दिया प्लस साइन ताकि एटलीस्ट डिनोमिनेटर में से तो रूट गायब हो जाए, plus root of x minus one. और अब अगर आप इस मल्टीप्लाइंग फैक्टर की बात करें तो इसने हमारे लिए क्या दरवाजे खोल दिए हैं कि देखो ऊपर आपके पास सेम ही चीज दो बार मल्टीप्लाई हो रही तो उसको आप स्क्वायर बोल दोगे, नीचे सेम है लेकिन बीच का साइन अलग है तो आपके पास a minus b, a plus b का ऑप्शन ओपन है। तो आप बोलोगे भैया लॉग ऑफ आइडेंटिटीज का इस्तेमाल करके in the numerator root of x plus one plus root of x minus one का whole square, this is your first part, divided by इधर आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर root of x plus one का होल स्क्वायर, ठीक है, minus root of x minus one का स्क्वायर, और ये ब्रैकेट क्लोज। चलिए तो यहां पे आप देखोगे लॉग ऑफ हाउ मच, तो सर ए प्लस बी के होल स्क्वायर से ऊपर वाला भी ओपन कर देते हैं तो उसके हिसाब से हो जाएगा x प्लस वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो जाएगा x माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, a square plus b square plus two a b, two of x plus one into root of x minus one.
क्लियर है ये मामला? जी सर। चलिए, तो इसकी कहानी अपन ने लगभग सुलझा दी है। बात रही अगर डिनोमिनेटर को देखें हम, तो हमारे पास स्क्वायर और रूट साथ में, तो वो कैंसिल आउट होके आपको मिलेगा x प्लस वन एक ब्रैकेट में minus of x minus one दूसरे ब्रैकेट में। चलिए अब ऊपर का मामला भी ब्रैकेट और रूट कैंसिल होंगे। देखिए आपके पास क्या क्या बचेगा सर, रूट और वो कैंसिल, तो x plus one plus x minus one, और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ plus two into under root of दोनों का साथ में मल्टीप्लीकेशन। अच्छा एक बात ध्यान रखना, अब तक हमने डिफरेंशिएशन स्टार्ट भी नहीं किया, अभी तो हम हमारे सवाल को ही सिंप्लीफाई कर रहे हैं। नीचे x plus one minus x plus one, कुछ चीजें यहाँ पे कैंसिल होंगी, जैसे नीचे x से x गया, ऊपर वन से वन गया, क्या बचेगा मेरे पास as the maybe probably second last step कि लॉग ऑफ ब्रैकेट के अंदर टू एक्स, क्योंकि x प्लस एक्स जोड़ के हो जाएगा, plus two into under root of x square minus one square whole divide by two. अब ये जो टू है वो दोनों को डिवाइड कर रहा है ना, तो इसका भी टू ले जाएगा, उसका भी टू ले जाएगा, लेकिन हम लिखेंगे कैसे, हम लिखेंगे बहुत सिंपल तरीके से कि टू आप कॉमन लीजिए, अंदर आया x plus under root of x square minus one square whole divide by two and then again a square bracket. Clearly यहां भी कैंसिलेशन हम करेंगे, टू से टू कैंसिल, तो आपका फाइनल आंसर आया log of how much, log of bracket के अंदर x plus under root of x square minus one. Is this clear? क्या यहां तक का आपका पूरा मामला समझ में आया आपको? तो हमने इतनी मेहनत क्यों की? क्योंकि हमें भैया सिंप्लीफाई करना था। अब इसके बाद इसका हम निकालेंगे डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो पहले यहां तक का जिसको स्क्रीनशॉट लेना एक बार देख लो। चलिए हमने स्क्रीन कर दी है क्लियर, क्योंकि जगह अपने पास थोड़ी कम थी। तो अब अपन यहां पे लिख रहे हैं इसका simplified version which is log of bracket के अंदर कितना था भैया sir, x plus under root of x square minus one, right जी। चलिए अब इसका बस अपन को क्या करना है, इसका अपन को करना है डिफरेंशिएशन, डेरिवेटिव निकालना है और हमारा कार्य हो जाएगा समाप्त। और यदि आपने, जैसा कि मैंने बताया भैया, यदि आपने पिछला सवाल किया है तो आप यहाँ पे आंसर भी सीधे बोल देंगे। आप में से बहुत लोग अगर चाहे तो साइड में रफ वर्क में आंसर लिख सकते हो कि क्या आएगा, क्योंकि this is same as what we have done in the previous question probably. यही किया था ना हमने, लगभग सेम ही तो है। तो आप अगर कंपेयर करो तो आपको प्रोबेबली जल्दी से आंसर यहां पे मिल जाएगा। चलिए अब यहां देखिएगा, आपका d by d x of D by d x of f of x कितना होगा भैया वो देखो पहले, फिर अपन आगे कंटिन्यू करेंगे। तो d by d f of f of x would be equal to, क्योंकि लॉग वाला फंक्शन है तो पहले तो जनाब नीचे आ जाएंगे, क्योंकि लॉग का नियम क्या होता है कि जो भी लॉग के साथ एक्सप्रेशन है वो पूरा का पूरा डिनोमिनेटर में आ जाता है, ठीक है। एंड देन मल्टीप्लिकेशन होगा किससे, लॉग के अंदर जो वैल्यू है उसके डिफरेंशिएशन से। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि multiplied by d by d x of bracket के अंदर x plus x square minus one की पावर वन बाय टू। ये आपने क्या किया, ये आपने डिक्लेयर किया भैया कि हमने लॉग वाले लॉग का डिफरेंशिएशन कर दिया, अब लॉग के जो अंदर है उसका डिफरेंशिएशन करने की हमारी चेष्टा है। चलो शुरू करो भैया आगे। तो आपने कहा d by d x of the function would be equal to one upon x plus under root of x square minus one and this is multiplied with, अब x का हो जाएगा कितना, तो सर x का तो हो जाएगा वन। वेरी गुड। यहां पे हमने क्या सीखा है सर, पावर आती है नीचे तो वन बाय टू आएगा नीचे, और जो एक्सप्रेशन है उसकी पावर हो जाएगी कम, कितने से, एक से, तो minus one by two. One minus one by two is minus one by two into x square का आपका जो कोएफिशिएंट आ जाएगा वो जाएगा टू एक्स। कुछ चीजें आप यहां कैंसिल करोगे, जैसे टू से टू कैंसिल हो गया। अब आपके पास क्या बचा है उसको पहले हम ऐसे फॉर्म में लिखें जहां से हमारे लिए कैलकुलेशन आसान हो जाए, ठीक है। तो आपने कहा d by d x of अपना f of x would be equal to one upon इधर पे x plus under root of x square minus one, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय यहां पे आप लिखोगे वन प्लस कितना सर, ये हो जाएगा x upon under root of x square minus one. ये कहां से आया, तो देखिए बहुत ध्यान से, पावर थी minus one by two, minus का मतलब है आपको डिनोमिनेटर में भेजना ही पड़ेगा, तो आपने डिनोमिनेटर में भेज दिया, और वन बाय टू मतलब आप क्या करोगे, रूट निकालोगे, तो वो भी आपने कर दिया, ठीक है। आप एलसीएम लेके इसको मैं थोड़ा और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूंगा, तो d by d x of f of x would give me one upon x plus under root of x square minus one multiplied with under root of x square minus one plus x whole divide by under root of x square minus one. अब कुछ लोग बोलेंगे सर थोड़ा सा अगर आप इसको रीअरेंज कर दें तो अपना काम बढ़िया से हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो रीअरेंज करके हम इसको जब लिखेंगे तो कुछ चीजें हमारी कैंसिल हो जाएंगी और बाकी का अपना फिर आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो आप बोलोगे d by d x, इतना मोटा पेन का होगा भैया, पतला कर दो पेन को, लो भैया। तो d by d x of f of x would be कितना हो जाएगा, तो सर दिस वुड बी, देखो यहाँ तो है one upon x plus under root of x square minus one multiplied with, यहाँ आपने किया रीअरेंज, तो x plus under root of x square minus one whole divide by under root of x square minus one. अब यहाँ चीजें होंगी कैंसिल। अगर आप ध्यान से देखें तो ये पूरा का पूरा जो है एग्जैक्टली जैसा नीचे है वैसा ही ऊपर भी है, तो कैंसिलेशन इज इजी, राइट। क्या बचा सर, बस आंसर निकालना बाकी है, फाइनल स्टेप। तो d by d x of f of x would be equal to one upon under root of x square minus one. तो प्रोबेबली हर वो क्वेश्चन जहां पे आपको ऐसा कुछ मिल जाए फंक्शन, आपको आंसर पहले से पता है। अगर एमसीक्यू में आ गया तब तो और ही आसान बात हो जाएगी। चलिए <clears throat> यहाँ हो जाएगी आपकी स्क्रीन क्लियर, लेकिन उसके पहले in case you have to take a screenshot, ये रहा आपका स्क्रीन क्लियर करने से पहले का समय, screen clear, option B, question B यहाँ पे समाप्त। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है y equals to e thrice of log x plus two x, ऐसा कुछ है, ये y की वैल्यू है, तो आपको क्या बताना है यहाँ पे, आपको प्रूव करना है कि dy by D x कुछ इस प्रकार होगा। चलो कैसे सॉल्व करोगे इसको सर? पहली बात तो सर हमें इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई सॉल्व करने के लिए कुछ ना कुछ मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। बिल्कुल ठीक है आपने। देखो थोड़ा सा अगर मैं सिंप्लीफिकेशन कर दूंगा तो शायद मेरा काम आसान हो जाएगा। क्या करूंगा मैं यहाँ पे, देखो आप ध्यान से कि y इक्वल्स टू लॉग के नियम के हिसाब से देखो क्या होता है, ये जो नीचे पावर है इसको मैं ऊपर भेज सकता हूं, तो ये हो जाएगा e log of x cube plus two x. ये होगा क्या सर, x प्लस जो पूरा है ना उसका क्यूब होगा कि ये होगा, पहले मुझे ये बताओ। मतलब आपके हिसाब से ये जो x cube plus two x है, क्या मैं पावर को भेज सकता हूं अभी? सर थोड़ी सी दिक्कत है, आप एक काम कीजिए ना, पहले इसको अच्छे से समझने के लिए कुछ ऐसा लिखिए कि थ्री लॉग एक्स और ये प्लस की जगह मैं लिख दूंगा मल्टीप्लाइड बाय ई की पावर टू एक्स। ये ठीक है, अब ये स्टेप आपको समझ में आ गया। मैंने जो ऊपर प्लस था उसको ब्रेक कर दिया अलग अलग में, क्योंकि जब बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है। अब अगर मैं देखूं तो ये हो जाएगा y equal to e log of x cube हो जाएगा। ये क्यों हुआ? क्योंकि जो थ्री था बाहर वो ऊपर पावर में चढ़ सकता है, इनटू ई की पावर टू एक्स। ये मैं क्या कर रहा हूं, ये मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं y को जितना सिंप्लीफाई कर सकूं। अब e की पावर में लॉग होने का मतलब है वो दोनों आपस में हो जाते हैं कैंसिल आउट, और ये सिर्फ पावर नीचे आ जाती है, तो y equal to x cube into e power two x.
इतना क्लियर है जी सर। अब अगर प्रोबेबली मैं इसको क्या करूं, अब अगर मैं इसको करूंगा डिफरेंशिएट या इसका निकालूंगा डेरिवेटिव, तब शायद मैं आसानी से अपने आंसर तक पहुंच पाऊं। ठीक है, आपको समझ में आया हमने क्या किया? देखो कभी-कभी सवाल ऐसे विचित्र होते हैं कि उन्हें सिंप्लीफाई करने से के बाद ही हम डिफरेंशिएट करते हैं। तो अगर मैं यहां से कंटिन्यू करूं तो हम लिखेंगे यहां पे differentiating both sides with respect to x। तो differentiating both side with respect to x we get, क्या मिलेगा हमें, आपको उसका वैल्यूएशन करना है। तो सर इधर पे आप देखेंगे y को डिफरेंशिएट करोगे dy by D x हो जाएगा, ये तो हम सबको पता है। इस तरफ क्या होगा सर, क्योंकि यहाँ पे दो फंक्शन है मल्टीप्लिकेशन में, तो प्रोबेबली हमें यहाँ पे करना पड़ेगा प्रोडक्ट रूल का इस्तेमाल, जिसका नियम क्या कहता है कि यदि आप पहले वाले को डिफरेंशिएट कर रहे हैं दूसरा वाला एज इट इज रहेगा, एंड देन अगर आप दूसरे वाले को करेंगे तो पहला वाला एज इट इज रहेगा, तो दोनों बार में एक होता है। चलिए अब यहां देखिए एक्स क्यूब रहेगा एज इट इज, ई की पावर टू एक्स को हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं ना, ई की पावर टू एक्स का डिफरेंशिएशन हमेशा ई की पावर टू एक्स ही रहेगा। तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे ई की पावर टू एक्स, ये क्लियर है जी सर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, जरा सी भी नहीं सर। अच्छा एक बात बताओ, अब अब मैं e की पावर टू एक्स को डिफरेंशिएट जब करूंगा तो क्या पावर को भी डिफरेंशिएट करना चाहिए? सर करना तो चाहिए। तो जब आप टू एक्स का डिफरेंशिएशन करोगे आपको मिलेगा यहाँ पे टू। तो ये बेसिकली हमने लिखा कि x cube multiplied with e power two x which is further multiplied with two, ये क्लियर हुआ जी। प्लस अब की बार e की power two x as it is रहेगा और x क्यूब का डिफरेंशिएशन होगा which is three x square. चीजों को कॉमन लेके सिंप्लीफाई करना हमारे लिए बहुत जरूरी है ताकि हम अपने अंतिम मंजिल तक पहुंच सके। तो हम बोलेंगे भैया देखो कि dy by d x would be equal to, मैंने कॉमन लिया e power two x and x square को, वाई एक्स स्क्वायर क्योंकि जनाब इनके पास दो ही है, इनके पास तीन है, तो हमें दो बार लेना पड़ेगा। तो ई स्क्वायर एंड ई की पावर टू एक्स कॉमन लिया आपने, sorry x square and e की पावर टू एक्स कॉमन लिया आपने, तो यहां से सब कुछ चला गया, एक टू बचा, कॉमन आपने एक्स स्क्वायर लिया है, इसके पास तीन है तो एक एक्स यहां रह जाएगा, तो आपने लिखा टू एक्स प्लस यहां से भी ई की power two x and x square गया, आपके पास बचेगा थ्री, ये ब्रैकेट क्लोज। तो आपका dy by D x आया एक्स स्क्वायर इंटू ई की पावर टू एक्स और ब्रैकेट के अंदर टू एक्स प्लस थ्री, ये आपका फाइनल आंसर हुआ। और यही मुझे करना था, प्रूव करना था कि dy by D x इसके बराबर है। हाँ जी, अगर मैं नॉर्मली करता तो शायद मुझे बहुत ज्यादा समय लग जाता और शायद मैं चीजों को अच्छे से सॉल्व नहीं कर पाता। तो बेहतर तरीका क्या है, सिंप्लीफाई करके सॉल्व करना ताकि इजीली अपना आंसर आ जाए। In case you want to take a screenshot please go ahead.
गुड टू गो। चलिए थर्ड वाला क्वेश्चन अपना समाप्त हुआ प्रोबेबली यहाँ पे। एग्जाम्पल फोर कह रहा है कि y is equal to nine की पावर log x अगर है तो बताओ इसका dy by D x show करना है कि टू एक्स के बराबर होगा। चलिए कोई दिक्कत है क्या सर? ऐसी कुछ लग तो नहीं रही है दिक्कत। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको सर? पहली बात तो आपको उसको थोड़ा सिंप्लीफाई तो करना ही पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद ही कुछ हो पाएगा। तो सवाल जो है अपना बेसिकली वो आपको कह रहा है कि ये जो नाइन की पावर है वो है log x to the base three. तो प्रोबेबली अपन को यहाँ पे इसको कैसे देखना पड़ेगा कि log x है और जनाब उसका जो ये थ्री है ना वो कहाँ है, वो बेस के रूप में है, ठीक है, तो वो ध्यान रखना। अगर ये फर्क अपन याद नहीं रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो आपने कहा y is equal to, चलो अपन कुछ बढ़िया कलर से लिखते हैं, तो हम कह रहे हैं भैया y is equals to nine log x to the base three. अब जितना गणित हमने पढ़ा है, देखो log के बेस में थ्री है और log जिसकी पावर में है उसका भी थ्री से कुछ ना कुछ रिश्ता तो है, तो हो सकता है कि हमें यहाँ पे कुछ तो एक्सप्लोर करना पड़े ताकि सवाल इजी इजी हो जाए। तो मैंने क्या किया, नाइन को लिखा मैंने थ्री का स्क्वायर, ठीक है, और इसकी पावर में है log x to the base three. अब हमने क्या पढ़ा है, जब ऐसे कुछ मल्टीप्लीकेशन में हो, ब्रैकेट हो, तो पावर मल्टीप्लाई हो जाती है। तो y would be equal to now thrice of power multiply हो गई, तो थ्री की power two log x to the base three. ये क्लियर हुआ? क्या बोला हमने, हमने नाइन को लिखा थ्री स्क्वायर, स्क्वायर का टू लॉग से मल्टीप्लाई कर दिया। अब इस टू को मैं ले जाऊंगा ऊपर, तो y would be equal to thrice, bracket के अंदर यहां पे आपको मिलेगा टू जाएगा ऊपर, तो log ऑफ x, ये टू जो नीचे था ये आ गया x के ऊपर और यहां आ जाएगा थ्री। अब इंपॉर्टेंट चीज यहां पे क्या है, आपको लॉज याद होने चाहिए लॉग के, और उसमें एक नियम यह है कि जिसकी आप पावर में है अगर वही आपके बेस में आ जाता है, ये थ्री यहां भी है और यहां भी है, तो लॉग और बेस आपस में कैंसल हो जाते हैं। तो प्रोबेबली यहां पे जब आप इसको लिखोगे इसके बाद वाले स्टेप में, तो नियम के हिसाब से y would be equal to सीधे सीधे x स्क्वायर। ये क्या हुआ, ये बहुत ही बेसिक सा रूल लगा लॉग का कि बेस और लॉग मतलब जिसकी पावर में वो बेस और लॉग का बेस अगर सेम है तो वो आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो सर ये चीज हमने सबसे पहले क्यों नहीं की, मतलब यहाँ पे, क्योंकि देखो वो सीधे कनेक्शन में होना चाहिए। अभी आगे टू लगा है, यहाँ ब्रैकेट लगा है, ये सब हमने हटा के डायरेक्ट कनेक्शन बिठाया कि थ्री के जस्ट ऊपर थ्री की पावर में सीधे सीधे लॉग आना चाहिए, उसके पहले कुछ नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो वो जो टू और ब्रैकेट थे उन सबको अपन ने निपटाया, उसके बाद बताया कि y equal to x square है।
अब अगर कोई पूछेगा dy by D x तो आई थिंक घर का बच्चा बच्चा बता देगा जिसने कभी डिफरेंशिएशन पढ़ा है कि dy by d x would be equal to two x, क्योंकि एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा पावर नीचे उतार के टू एक्स। तो यहाँ पे हम बोलेंगे हेंस प्रूव्ड, मुर्गियां सिद्ध हो गई है कि dy by D x आया टू एक्स के बराबर। चलो क्लियर है ये मामला? जी सर, कहीं कोई दिक्कत सर होगी तो आपको बता देंगे, फिलहाल तो नहीं लग रही। अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार देख लो भाई, बाद में मेरे को मत बोलना कि सर आपने समय नहीं दिया। चलिए एग्जाम्पल फोर समाप्त। फिफ्थ एग्जाम्पल थोड़ा देखने में खतरनाक लग रहा है। कह रहे हैं कि भैया यदि e power x plus e power y is equal to e power x plus y है तो प्रूव कीजिए कि भैया क्या है मामला कि dy by D x कुछ इस प्रकार है। चलिए सबसे पहले क्या करेंगे सर, जो है अब उसी के साथ शुरू करना पड़ेगा, फिर जो देखेंगे जो कैंसिलेशन में आएगा उसको अपन फिर लपेटे में लेंगे। तो e power x plus e power y, ठीक है, is equal to e power x plus y. चलिए ये मामला है जी सर। अब क्या करेंगे हम सर, हमारे पास कुछ खास बचा है नहीं, डिफरेंशिएट तो करना पड़ेगा, तो हम लिखेंगे differentiating both sides with respect to what sir, dy by d x निकालना है तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स ही करना पड़ेगा। चलिए with respect to x we get, ठीक है। अब ये देखना, सबसे पहले e पावर x को जब आप डिफरेंशिएट करोगे आपके पास बचेगा e power x into one, क्योंकि x का डिफरेंशिएशन हो जाएगा इंटू वन मतलब one, plus e power y का डिफरेंशिएशन हो जाएगा e power y into y का differentiation dy by d x, ठीक है ना। चलिए इतना क्लियर है। दूसरी तरफ जब आप करेंगे e power x plus y को डिफरेंशिएट, तो e पावर कुछ भी हो डिफरेंशिएशन पे वही आता है, तो x प्लस वाई और ब्रैकेट के अंदर आप ले जाओगे x प्लस वाई का डिफरेंशिएशन, तो एक आ जाएगा वन और दूसरा आ जाएगा dy by D x, क्योंकि x प्लस वाई जो पावर है उसको जब हम डिफरेंशिएट करने का प्रयास करेंगे तो x का हो गया वन, y का हो गया dy by D x. अब आप क्या करोगे सर, कुछ ब्रैकेट्स को ओपन करके अपन को इधर उधर ट्रांसफर तो करना ही पड़ेगा, तो e power x plus e power y into d y by d x would be equal to, अब ये मल्टीप्लाई होगा तो e की power x plus y plus e की power x plus y into d y by d x. अब जितो गणित हमने पढ़ो है dy by D x वालों को एक तरफ ले आओ, बाकी सबको एक तरफ कर दो। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, तो सर हमें मिलेगा यहां पे, इधर पे लिख दूं अगर मैं कि e power y into d y by d x माइनस, ये प्लस था इधर जाएगा तो e power x into e power y into d y by d x. Sir ये क्या किया आपने, देखो जब बेस सेम होता है तभी पावर ऐड होती है, तो अगर x प्लस वाई हो रहा है तो मतलब क्लियर है कि दोनों का बेस सेम है और पावर मल्टी, मतलब ये पूरा मल्टीप्लीकेशन में है, तभी रूल के हिसाब से पावर ऐड हुई है। तो जब मैंने इस तरफ किया तो उसको भी ओपन अप कर दिया ताकि मैं इजीली चीजों को कॉमन ले पाऊं। ये क्लियर है जी सर। इस तरफ अगर आप देखोगे तो e power x plus y को मैं लिख रहा हूं e power x into e power y minus, यहां से हम पूरा का पूरा e पावर x ले जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। ये e पावर x था, वहां गया तो माइनस हो गया। अब आप चीजों को यदि कॉमन लेंगे तो आपको काफी कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए, तो यहां हमने एक पट्टिका खींच दी। अब हम चीजों को कॉमन लेंगे तो इधर पे आ गया e power y into d y by d x, ये मैंने कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचा एक बार ध्यान से देखो सर, पहले वाले की बात करें तो पूरा का पूरा उड़ गया तो वन बचेगा, ठीक है, क्योंकि आपने e पावर y और dy by D x दोनों को ले लिया है। माइनस आपके पास बचेगा e पावर x, इधर आप लेंगे अगर e पावर x कॉमन तो आपके पास बचेगा e पावर y, है ना, और साथ में बचेगा एक माइनस वन। ये क्लियर है जी सर। चलिए अब अगर मैं यहां पे देखूं तो पहले मैं ले जाऊंगा e power y into d y by d x को यहीं रख के जो दूसरा वाला जो ब्रैकेट है उसको मैं ले जाऊंगा, तो ये हो जाएगा e power x into e power y minus one upon bracket के अंदर one minus e power x. चलिए लगभग सेकेंड लास्ट स्टेज के आपने कहा dy by d x is equal to, अकेला कर दिया हमने इसको, e पावर y भी आ जाएगा नीचे, वहां मल्टीप्लीकेशन में ऊपर साइड चेंज करेगा तो नीचे, तो आपके पास आया e power x is getting multiplied with e power y minus one upon e power y, ठीक है, और यहां हो जाएगा अंदर one minus e power x. अब अगर मैं देखूं तो पैटर्न से थोड़ा सा हल्का सा डिस्ट्रैक्टेड है ये, क्यों? E पावर x है बिल्कुल है, e power y minus one है बिल्कुल, नीचे भी e पावर y, लेकिन ये जो e power x minus one है वो वहां पे उल्टा आ रहा है। एंड ऑल्सो मेरे पास माइनस साइन तो है ही नहीं भैया, तो मुझे वो भी अरेंज करना है। तो मैं क्या करूंगा प्रोबेबली कि डिनोमिनेटर में से माइनस वन कॉमन ले लूंगा, तो आप बोलोगे dy by d x is equal to e power x bracket के अंदर e power y minus one bracket close whole divide by यहाँ से आपने लिया ई पावर वाई, और आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं यह माइनस वन बाहर कॉमन खींच रहा हूँ, तो जो नेगेटिव था वो बन जाएगा पॉजिटिव यानी ई पावर एक्स, और वन जो पॉजिटिव था वो बन जाएगा नेगेटिव यानी माइनस वन। अब इस माइनस वन को मैं बेसिकली माइनस साइन की तरह ट्रीट करके बाहर एक कॉमन एरिया में छोड़ दूंगा। तो आप बोलोगे therefore d y by d x is equal to minus sign के साथ, अब आप फ्रैक्शन की दोनों वैल्यू लिख दोगे, एक तरफ लिखोगे e power x into e power y minus one upon e power y into e power x minus one. Clear है ये? जी सर। चलिए ऐसा कुछ हमारा आंसर आ रहा है हमारे हिसाब से। इसी के साथ प्रोबेबली हमें मिल गया कि dy by D x की वैल्यू ऐसी कुछ आ रही है। आप चाहें तो यहाँ पे माइनस साइन को देखो अच्छे से लिख दो। ये माइनस कहाँ से है? वो जो माइनस वन मैंने बाहर खींचा है ना, उसको मैं कहाँ रखूंगा, क्योंकि भैया वो तो जितना ऊपर वालों का उतना ही नीचे वालों का भी है, तो इसलिए हमने बीच में लगा दिया। ठीक है, चलो क्लियर है ये मामला? जी सर, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। अगर आपको देखो चलचित्र का चित्र लेना है अर्थात स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार ले लीजिए। मैं करूंगा स्क्रीन को क्लियर। क्वेश्चन अच्छा था। अब हम प्रोबेबली मूव करेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट पे, which is your B part, जो आपसे क्या बोल रहा है, आ जाओ भैया नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि e power x plus e power y equals to कितना, e power x plus y। तो प्रूफ कीजिए कि dy by D x जो है भैया वो आपका कितना है, वो जनाब है आपका dy by d x is minus of e power y minus x, ऐसा कुछ करना है। ठीक है, चलो <clears throat> अब देखो पहली बात तो y minus x यहाँ पे फिलहाल तो दिख नहीं रहा है, तो पहले तो उसकी व्यवस्था करनी पड़ेगी। ठीक है, अब उसकी व्यवस्था कैसे करो, क्योंकि उसकी व्यवस्था के हिसाब से फिर आपका पूरा सवाल चेंज हो जाएगा और चीजें कैसे चलेंगी वो भी फर्क पड़ जाएगा। <clears throat> उसका हिसाब देखो कुछ ऐसा होगा कि e power x plus e power y जो है ना, इसको हम डिवाइड कर देंगे किससे, e power x plus y से, तो शायद हम अपने सवाल के जवाब के करीब पहुंच जाएं। सर ये कैसा मजाक हुआ? अब देखो यहाँ पे ध्यान से, जब आपने डिवाइड किया उधर आया वन, अब जब आप डिवाइड कर रहे हो क्योंकि नीचे कॉमन डिनोमिनेटर है तो मैं दोनों से डिवाइड करवा दूंगा, तो यहाँ पे x प्लस वाई कर दिया मैंने, ठीक है, फिर लिखा मैंने प्लस <clears throat> और यहां लिखा e power y upon e power x plus y. अब ध्यान से देखना इससे होगा क्या। <clears throat> हमने पढ़ा है जब बेस सेम हो तो पावर सब्ट्रैक्शन में आ जाती है, तो आप लिखोगे e की power x minus of x plus y, ये स्क्वायर ब्रैकेट में बंद ताकि कहीं भाग ना जाए, ठीक है, प्लस <clears throat> e यहां पे भी square bracket start, y minus x plus y. अब आप जब इन ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे प्रोबेबली आपको इजीली आंसर मिल जाएगा, जहां से हम अपने सवाल को सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, देखिए इधर पे आप करोगे e power x minus x minus y, right, यहां हो जाएगा plus e power y minus x minus y is equal to one. चीजें करो कैंसिल, यहाँ पे x से x गया, यहाँ पे y से y गया, आपके पास क्या बचा सर? मेरे पास बचा e power minus y plus e power minus x is equal to one. अब इसको मैं अगर डिफ्रेंशिएट करूंगा तो प्रोबेबली मुझे ये रिजल्ट मिल सकता है, अन्यथा तो कोई स्कोप नहीं है। <coughs> सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी। चलिए अब इसको अगर हम करें डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश तो मुझे क्या क्या मिलेगा? तो सर ये देखो, सबसे पहले तो भैया ऐलान जंग कर दो कि differentiating both sides with respect to x, differentiating both sides with respect to x, we get, क्या मिलेगा आपको रिजल्ट के रूप में? देखो जरा एक बार बताओ मुझे। तो सर यदि हम ऑब्जर्व करें यहाँ पे हमें काफी अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। इनफैक्ट हमारा सवाल लगभग सॉल्व ही हो जाएगा। तो e पावर माइनस वाई का डिफरेंशिएशन होगा, पहली बात तो e power minus y as it is into, अगर मैं माइनस वाई का डिफरेंशिएशन करूं तो एक तो मुझे माइनस वन लिखना पड़ेगा, फिर आ जाएगा dy by D x, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव है तो भैया उसका ध्यान रखना ही पड़ेगा, आप माइनस साइन बाहर खींच रहे हो ऐसा कह सकते हो, ठीक है। Plus e power minus x का e power minus x into करोगे आप माइनस वन, क्योंकि x का डिफरेंशिएशन होता है वन, तो y का तो इसका हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा वन का डिफरेंशिएशन जीरो। अब आप अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो minus of e power minus y, ये हमने माइनस वन को माइनस साइन की तरह ले लिया, into d y by d x, जैसा कि हम हर बार करते हैं, ये माइनस वन इस ई से मल्टीप्लाई होगा तो minus of e power minus x is equal to zero. अब मुझे निकालना है dy by d x, तो I go step by step, ये तो ऐसे ही रहा, इनटू यहाँ पे हुआ dy by D x, ये माइनस था उधर गया तो e की पावर माइनस एक्स हो गया प्लस, और ये जनाब यहाँ मल्टीप्लिकेशन में है, साइड चेंज करेंगे तो डिवीजन में पहुंच जाएंगे, तो dy by d x would be e power minus x minus of e power minus y. अब जितना गणित मैंने पढ़ा है, पहली बात तो माइनस साइन किसी एक का नहीं है तो बाहर आ जाएगा कॉमन के रूप में, ठीक है। दूसरी बात, जब बेस सेम हो तो पावर यहां पे हो जाती है सब्ट्रैक्ट, क्योंकि इट इज अ डिवीजन वाला सेटअप, तो minus x minus of minus y होगा, राइट। इसको आप थोड़ा सा अगर सिंप्लीफाई करें तो this would be how much, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ ई ब्रैकेट के अंदर माइनस एक्स प्लस वाई, और अगर मैं सवाल के जवाब में लिखूं तो ये हो जाएगा minus of e by d x minus of e और इधर आ जाएगा y माइनस एक्स। क्लियर है ये? <clears throat> क्या यही चाहिए था? हाँ जी सर, सॉरी, थोड़ा सा अपना स्पीकर जो लाउड स्पीकर वो हल्का सा खिसखिस कर रहा है। <clears throat> सही है, dy by D x आ गया माइनस ऑफ ई की power y minus x. So sorry for this फालतू का जोक। तो ये रहा हमारा सॉल्यूशन। तो इस सवाल में हमने पहले किया सिंप्लीफाई, लेकिन सर ये हमें कौन बताएगा कि ऐसे कुछ डिवाइड करना है? तो देखो ये कला तो आपको प्रैक्टिस से ही आएगी, जितना आप सीखोगे, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतने आपको अच्छे से चीजें समझ में आएंगी। प्रैक्टिस कम होगी तो सवाल में अटक जाओगे। अब ऐसे अगर कोई आड़ा तिरछा सवाल आए जिसमें ऐसा रिजल्ट आ रहा है तो आप इजीली चीजों को खत्म कर पाओगे, ऐसा मेरी आशा है। चलिए screen clear and we move to our next question. चलिए एग्जाम्पल सिक्स कह रहा है कि y की वैल्यू कुछ इस प्रकार है, तो बताओ dy by d x one minus y square के बराबर होगा, प्रूफ करो बेसिकली। अब यहाँ पे आपको दिख ही रहा है भैया दो एक्सप्रेशन, एक ऊपर एक नीचे, तो प्रोबेबली बेस्ट हमारा चॉइस क्या है, क्वेश्चन टूल डिवीजन वाला ऑप्शन देखते क्या उसका हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे तो हमें आंसर कुछ मिल पाएगा या फिर नहीं। अब देखो dy by D x यहाँ आ जाएगा, ये तो बहुत गिवन सी बात है, सबसे इजी पार्ट सवाल का यही होता है। इधर पे अगर आप देखोगे तो रूल के हिसाब से डिनोमिनेटर एज इट इज, तो अगर हम इसको लगा के अच्छे से ब्रैकेट लगा के यूज करें तो हमने कहा भैया denominator as it is e power minus x and numerator का आप करोगे डिफरेंशिएशन। तो जब आप न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन करोगे, e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन e की पावर माइनस एक्स, लेकिन हमेशा x का जो पावर है उसका भी डिफरेंशिएशन होता है। तो पहले वाले केस में क्योंकि x का डिफरेंशिएशन वन होगा तो कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, पर यहाँ पे जहां माइनस एक्स है उसका इंपैक्ट जरूर पड़ेगा, तो आप लिखोगे माइनस वन और ये ब्रैकेट क्लोज। ये हो गया अपना न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन। अब इसमें करोगे आप माइनस आपका numerator as it is, that is e की पावर x प्लस e की power minus x as it is, ठीक है, एंड जो आपका डिनोमिनेटर है उसका हो जाएगा डिफरेंशिएशन, तो e की पावर x माइनस e की पावर माइनस x, ये तो सेम ही रहेगा, इनटू करोगे आप x का डिफरेंशिएशन यानी माइनस वन, तो इनटू करके लिखो या जैसे हमने पहले वाले पार्ट में लिखा ब्रैकेट के अंदर लिखो माइनस वन, बात बराबर है, कोई आपको इस बात के लिए कुछ नहीं बोलेगा। एंड डिनोमिनेटर में you would have what, sir denominator में वी वुड हैव प्रोबेबली हमारा जो डिनोमिनेटर है वही, बट उसका स्क्वायर, तो e power x minus e की power minus x whole power two.
चलिए, ये जो माइनस वन वगैरह घूम रहे हैं इनको हम अंदर ले आते हैं ताकि हमारा थोड़ा जो रिजल्ट है वो सिंक में है हो जाए और चीजें कम हो थोड़ी लिखने के लिए। तो e power x minus e की पावर माइनस एक्स, ये पहला part as it is. Second वाले में आप देखोगे e की पावर x प्लस एंड ये माइनस वन का हो जाएगा माइनस, तो आप लिखोगे माइनस ऑफ e की power minus x bracket close. यहाँ पे माइनस रहेगा एज इट इज एंड आप बोलोगे e की पावर x प्लस e की power minus x as it is and then यहाँ पे आप देखोगे पहला वाला e की power x as it is, दूसरे वाले का माइनस माइनस जुड़ के हो जाएगा प्लस, तो आप बोलोगे e की power minus x whole divide by what, whole divide by e की पावर x माइनस e की पावर माइनस x का पावर टू। ठीक है, ये तो जैसा चल रहा था वैसा ही चल रहा है। अब अगर आप न्यूमरेटर में नोटिस करो तो आपके पास सेम ही चीज दो बार हो रही है, तो प्रोबेबली मेहनत कम करने के लिए हम लिखेंगे कि दिस इज e की power x minus of e की पावर माइनस एक्स का स्क्वायर, ये ब्रैकेट, ये पावर टू माइनस यहाँ पे हो जाएगा। अगर आप इसको भी ऑब्जर्व करो e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स, सेम चीज दो बार, तो यहाँ भी आ जाएगा स्क्वायर, और नीचे डिनोमिनेटर में तो चल ही रहा है स्क्वायर वाला टर्म, तो e power x minus e power minus x का होल स्क्वायर। अब अगर आप ऑब्जर्व करो डिनोमिनेटर में एक ही टर्म है, न्यूमरेटर में दो है, तो अलग हम कर सकते हैं इनको। ठीक है, तो जब आप उनको अलग अलग करोगे आपको मिलेगा dy by d x is equal to e power minus x, e power x sorry numerator में सबसे पहले, ठीक है, e पावर x, अरे भैया तुम आ जाओ, e power x minus e power minus x bracket close का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे जो डिनोमिनेटर था उसको मैंने क्या बोला कि भैया एक बार न्यूमरेटर की पहली टर्म में चले जाओ, एक बार न्यूमरेटर की दूसरी टर्म में चले जाओ, यानी दोनों को सेपरेटली डिवाइड कर दो। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, आप ऑब्जर्व करोगे ऊपर नीचे सेम ही चीज है, तो आप इसको कैंसिलेशन कर सकते हो, काम आपका आसान हो जाएगा। इस तरफ हो जाएगा माइनस ऑफ कितना, e power x plus e power minus x, ठीक है, इसका स्क्वायर एंड देन नीचे सेम ही चीज विद माइनस साइन का स्क्वायर। ठीक है, आई थिंक 90% ऑफ अस का अब आंसर आ जाएगा। अगर हम देखें पहले वाले पार्ट में भाई साहब दोनों चीजें सेम तो कैंसिल हो जाएंगी, लेकिन ये डिवीजन है, कैंसिल होके आंसर वन आएगा, जीरो मत लिख देना भैया वरना अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैं इसका दो पार्ट कर दे रहा हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ मामले को। तो क्या बोला मैंने, मैंने कहा कि कैंसिलेशन हो जाएगा और इधर पे हम थोड़ा सा लिखने का तरीका चेंज करेंगे। तो dy by d x Here it would be one minus, अब आप यहां पे देखो ब्रैकेट के अंदर e power x plus e power minus x upon e power x minus e power minus x का स्क्वायर, क्योंकि दोनों की पावर में टू था तो मैंने कहा एक ही बार लिख लो, थोड़ा सा आलस से दिखा दो, हमारे लिए उसका एडवांटेज है। तो ये पूरा का पूरा हो गया भैया अपना। अब आप अगर इवैल्यूएट करो तो ये पूरा का पूरा डिक्टो है सेम लाइक वाई। तो आप यहां पे क्या लिख सकते हो कि dy by d x is equal to one minus y square, क्योंकि ये पूरी जो वैल्यू है ये तो y की थी ना। तो यहां पे हमने प्रूव कर दिया कि भैया ये जो हमारा क्वेश्चन था dy by d x is equal to one minus y square के बराबर हो रहा है। कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर। चलिए, in case you want to take a screenshot please do the honours, it is very easy question as far as I can understand. चलो स्क्रीन क्लियर, एग्जाम्पल सिक्स समाप्त। एग्जाम्पल सेवन है भैया y equal to log of x plus root x, तो ये कुछ प्रूव कर दो, कर पाएंगे क्या अपन? अब सर आपका आशीर्वाद होगा तो काहे नहीं कर पाएंगे। देखिए कर तो लेंगे, पर पहले अपन इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दें क्या, <clears throat> क्योंकि क्या ऐसा ना हो फिर बाद में मेहनत ज्यादा हो जाए, क्या बोलते हो आप सर? बात तो आपकी सही है। अब देखो उसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे। <clears throat> सॉरी मेरा गला थोड़ा खराब हो रहा है, I hope you can understand. तो यहां देखो <clears throat> मैंने बोला y equals to log of, अगर मैं इसको एलसीएम ले लूं तो क्या मिलेगा मुझे सर? मुझे मिलेगा x plus one upon root x, right, यही मिलेगा। अब अगर आपको याद हो लॉग में एक नियम होता है कि आप इनको ऐसे डिवीजन की जगह कहां ला सकते हो, सब्ट्रैक्शन के रूप में ला सकते हो। तो ये हो जाएगा log of x plus one, ठीक है, एंड यहां हो जाएगा माइनस ऑफ लॉग। अब देखो रूट एक्स लिखना शायद थोड़ा गलत होगा तो मैं लिख रहा हूं x की पावर वन बाय टू, क्योंकि रूट का मतलब क्या होता है, पावर कितनी होगी सर, पावर वन बाय टू होगी। तो आप यहां पे बोलोगे y equal to log of x plus one minus half log x। क्या ये क्लियर है? जी सर। इसके बाद कुछ खास करने की जरूरत है क्या? नहीं सर, हमें तो नहीं लगता, शायद यहीं तक सिंप्लीफाइड वर्जन आएगा। अब अगर आप इसका dy by D x निकालने की चेष्टा करेंगे तो आई डोंट थिंक सो आपको कोई खास दिक्कत आनी चाहिए। <clears throat> चलिए भैया, अब आप निकालोगे, यहाँ पे लिखोगे पहली बात तो आप ये कि भैया differentiating both sides, <clears throat> differentiating both sides with respect to x। तो जब भी आप लिखोगे डिफरेंशिएट कर रहे हो, किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो, ये लिखना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसके हिसाब से फिर आपका सॉल्यूशन चेंज होता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। चलो तो भैया हमने पढ़ा है कि यहाँ पे आप बोलोगे dy by D x, ठीक है, is equal to log of x plus one का differentiation one upon x plus one, ठीक है, माइनस यहाँ पे होगा हाफ और लॉग ऑफ x का डिफरेंशिएशन होगा वन बाय एक्स, ठीक है। चलिए, तो अब आपके पास आया कि dy by d x is equal to one upon x plus one minus one upon two x. अब प्रोबेबली बहुत ही सिंपल सी बेसिक सी मैथमेटिक्स है, एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे हमें आंसर मिल ही जाएगा। Two x minus x plus one upon two x into x plus one, यही होगा ना जी सर। तो भैया यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको थोड़े ब्रैकेट्स ओपन करने पड़ेंगे, प्रोबेबली हमें डिनोमिनेटर तो मिल ही गया है, तो अब मेन मुद्दा है न्यूमरेटर को थोड़ा सॉल्व करने का। तो आप बोलोगे two x minus x minus one upon two x into x plus one, तो ये जनाब कितने हो जाएंगे? तो सर अब तो बिल्कुल लास्ट स्टेप ही है कि therefore d y by d x is equals to two x minus x किया आपको मिलेगा एक्स, आपने किया माइनस वन, नीचे हो गया two x upon x plus one. क्या यही मुझे प्रूफ करना था? हाँ जी सर, चलिए इजीली प्रूव हो गया। इंपॉर्टेंट चीज क्या थी यहाँ पे, कैसे आपने लॉग के अंदर जो पूरा एक्सप्रेशन था उसे सिंप्लीफाई करने की भरपूर कोशिश की तो आपको इजीली आंसर मिल गया। अगर शायद हम इसको सिंप्लीफाई नहीं करते तो दिक्कत काफी ज्यादा आ सकती थी। <clears throat> चलिए अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे, स्क्रीन क्लियर करने से पहले तो एक बार अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार देख लो। इजी सवाल बट then slightly tricky कि आपको लॉग का इस्तेमाल कैसे करना है और कब डिफ्रेंशिएट करना शुरू करना है, ठीक है। चलिए, वैसे तो अगर आप इसको भी डिफ्रेंशिएट करते आपको ये मिलता डिनोमिनेटर में, फिर आप एलसीएम लेके जोड़ घटा के सब कुछ करते तो भी आपको इन दी एंड आंसर तो मिल ही जाता, परंतु अथक परिश्रम करना पड़ता थोड़ा सा, ठीक है। चलिए अब एग्जाम्पल नंबर एट देखो क्या बोला, यदि y की वैल्यू इस प्रकार है, y into root of x square plus one is equal to log of root x square minus x, तो प्रूव करो कि एक्स स्क्वायर प्लस वन का dy by D x कुछ इस प्रकार है। चलिए क्या करेंगे अब sir, dy by D x निकालना है तो कुछ नहीं करना पड़ेगा, सॉल्व तो करना ही पड़ेगा। और देखो dy by D x के साथ कुछ चीजें मल्टीप्लाइड भी है, फिर एक्स बाय ये सब है, तो काफी सारी चीजें अपन को करनी है। तो अब यहाँ पे मेरे मन में उमड़ गुमड़ के यही विचार आ रहा है कि पहले तो इसको लिखने का तरीका चेंज कीजिए। तो y into x square plus one की power one by two. Now what I can understand is कि dy by dx के साथ कुछ मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, विच मीन्स सवाल को सॉल्व करते समय y को अकेला नहीं किया गया है, क्योंकि अगर ऐसा किया गया होता तो फिर ये भाई साहब ऐसे नहीं विचरण कर रहे होते। सेकेंड थिंग, x और y साथ में आ रहे हैं, जो कि अगर हम y को अकेला कर देंगे तो नहीं आएंगे, तो क्लियरली वो वाली स्ट्रैटेजी तो यहाँ नहीं ही लगानी है। तो लॉग ऑफ यहाँ पे भी हमने लिखा अंदर ब्रैकेट के X square plus one की power one by two minus x. चलिए शुरू करें इसकी कहानी। देखिए अगर हम यहां पे करेंगे डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स, तो आपने लिखा differentiating both sides with respect to what sir, x से ही करेंगे तभी तो dy by D x आएगा, तो with respect to x we get. चलिए इतना लिख दिया तो एक काम करते हैं, एक लकीर भी खींचे ताकि पार्टीशन हो जाए, अब जरूरत पड़ेगी तब की तब देखी जाएगी। चलिए <clears throat> अब यहां देखो आपने किया इसका डिफरेंशिएशन, तो पहली टर्म एज इट इज, दूसरे वाले का हम करेंगे तो y into half of power उतारी नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये जनाब पावर हो गई माइनस वन बाय टू, ठीक है, और इंटू हो गया यहाँ पे एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन यानी टू एक्स। वाई पहली टर्म थी, दोनों में से एक का करना है तो एक को रखा एज इट इज, दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करना स्टार्ट किया तो पहले पावर का डिफरेंशिएशन हुआ, फिर पावर जिसकी थी वो अंदर वाले पार्ट का हुआ, ठीक है, प्लस एक्स स्क्वायर की power one by two plus one की power one by two into y, ठीक है। तो ये अगर आप देखोगे यहाँ पे काफी कुछ चीजें हमारी होते जा रही हैं, इंटू वाई आप करोगे and this would be equal to, इधर पे आपको लॉग का करना है तो भैया व्हाइट लकी शायद आपको आज जाना पड़े, तो इक्वल टू लॉग का हो जाएगा वन अपॉन, पहली बात तो ये पूरा का पूरा नीचे that is x square plus one की power one by two minus x, ये हो गया लॉग का डिफरेंशिएशन, ठीक है जी सर। और इधर पे जब आप करने के लिए आगे बढ़ोगे तो अब आपको अंदर जो है उसका भी डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा ना, तो पहले पावर उतरेगी तो आपने लिखा वन बाय टू, फिर जनाब की पावर कम हो जाएगी that is x square plus one की power minus one by two, फिर एक्स स्क्वायर का होगा कितना, तो सर वो हो जाएगा इंटू टू एक्स और एक्स का हो जाएगा माइनस वन। क्या ये मामला क्लियर है? जी सर, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर। अब देखो मुझे ना ये पावर वन बाय टू खाली डिफरेंशिएशन करने तक ही ठीक लगती है, उसके बाद जब हम रूट के फॉर्म में आते हैं तो मुझे चीजें काफी आसान लगती है। तो यहां देखो एक चीज जो होगी वो होगी भैया टू से टू कैंसिल, दूसरी चीज इधर पे भी टू से टू कैंसिल। अब क्या क्या बच रहा है उस पर जरा ध्यान दो। तो सर यहां है एक्स और वाई, तो ऊपर आपने लिखा एक्स वाई, नीचे आपने लिखा under root of x square plus one, क्योंकि पावर में वन बाय टू भी और माइनस भी है, ठीक है। यहां पे आया प्लस, इधर पे आएगा under root of x square plus one. अच्छा यहाँ पे y का डिफरेंशिएशन करना था जो मैंने लिखा ही नहीं, तो क्या होगा भैया y का differentiation into d y by d x, right ji sir. तो यहाँ पे हो जाएगा into d y by d x और इधर पे अपने पास है एक तो one upon root of x square plus one, ये बचा माइनस एक्स, ठीक है सर जी। इधर आपके पास अगर देखोगे ब्रैकेट के अंदर क्या बच रहा है, तो सर इधर ये हो जाएगा, एक तो पावर हाफ है तो वो हो जाएगा नीचे क्योंकि माइनस के साथ है, ऊपर बचेगा x, तो x upon root of x square minus one, क्योंकि पावर हाफ है तो आ जाएगा रूट और माइनस है तो आ जाएगा नीचे माइनस वन। चलिए अब देखो यार यहाँ पे एलसीएम लेना मुझे ज्यादा ठीक लग रहा है क्योंकि काफी कुछ चीजें मेरी सॉर्ट हो जाएंगी। तो इधर आया एक्स वाई प्लस एलसीएम लेने के बाद ये root of x square plus one same इससे मल्टीप्लाई हुआ, तो एक चीज को स्वयं से मल्टीप्लाई मतलब करना स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे रूट है तो यहाँ पे प्रोबेबली होगा क्या कि रूट और स्क्वायर आपस में होंगे कैंसिल। यदि मैं लिख के दिखाऊं तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर इंटू यहां लिखा मैंने d y by d x upon कितना, upon root of x square plus one, ये लिया हमने इधर पे एलसीएम। यहां पे भी मुझे एलसीएम की आवश्यकता पड़ेगी ही, तो ये लिखा है मैंने one upon root of x square plus one, ठीक है, और ये रूट का साइन शायद थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया भैया इमोशनल होके, तो root of x square plus one minus x, ऊपर अपने पास वन रहेगा, ठीक है। इधर पे आप लेंगे एलसीएम तो आपको यहाँ पे मिलेगा x minus root of x square minus one, ठीक है, होल डिवाइड बाय यहाँ पे है root of x square minus one. चलिए ये मामला क्लियर है जी सर, अब तक कोई दिक्कत जरा से भी नहीं सर। अब काफी कुछ यहाँ पे कैंसिल होगा। देखो सबसे पहली बात तो ये समझो कि ये तीनों आपस में मल्टीप्लिकेशन, मतलब ये पूरा would be getting multiplied with this x square minus one, और यहां पे भी एक्स स्क्वायर माइनस वन है, तो क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन में है तो ये प्रोबेबली इससे कैंसिल हो सकता है। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं, एक बार फिर से समझना। या एक काम करो, रुको, आपको अगर यहाँ पे कंफ्यूजन होगा तो बेहतर है कि मैं आपके लिए अलग से ही सॉल्व कर दूं, है ना। चलिए हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि इधर का पार्ट तो एज इट इज, ठीक है, आपने लिखा एक्स वाई प्लस, अब वहां पे देखो रूट और स्क्वायर कैंसिल, आपके पास केवल बचेगा x square plus one into d y by d x, ठीक है, होल डिवाइड बाय कितना है sir, root of x square plus one, ठीक है। अब एक बात समझना, इक्वल टू के उस तरफ जो है ये वन है, ठीक है। अब मैं वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो मेरे पास ऊपर आएगा x minus under root of x square plus one, ठीक है ना, माइनस वन है प्लस वन है सर, प्लस वन है, आपने माइनस लिख दिया, sorry, plus one whole divide by, अब यहाँ पे आपके देखिए पास एक है आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये मल्टीप्लीकेशन में है, ठीक है, यहाँ भी प्लस वन ही था, अपन ने माइनस का ही लिख दिया भैया दद्दा, प्लस प्लस, चलिए ठीक है, अपन दोनों को प्लस ही कर रहे हैं। अब ये समझना, multiplied with root of x square, अरे भैया मिट मत जाना, root of x square plus one और साथ में है माइनस एक्स, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे तो क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर में एग्जैक्टली सेम चीज आ रही है तो मेरे पास सब्ट्रैक्शन करने का पूरा पूरा अधिकार है। तो ये माइनस ये पूरा इस पूरे से कैंसिल, ठीक है। अब तो ठीक है, अब समझ में आया मैं क्या कह रहा था, कौन किससे कैंसिल होगा। अब यहां पे बचा एक्स वाई प्लस ब्रैकेट के अंदर x square plus one d y by d x, क्योंकि इधर अब कुछ बचा नहीं डिनोमिनेटर में, इधर पे जो न्यूमरेटर है उसमें से एक जरा माइनस वन कॉमन ले लिया हमने, तो अंदर क्या बचा सर, जो नेगेटिव था वो पॉजिटिव हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन, और जो पॉजिटिव था वो हो गया नेगेटिव। और ये मैंने क्यों किया, क्योंकि अब इसमें और डिनोमिनेटर में दिख रहे एक्सप्रेशन में जरा सा भी फर्क नहीं है, तो मेरे पास कैंसिलेशन करने का पूरा पूरा चांस है। तो मैंने यहाँ पे किया कैंसिल इन दोनों को। अब ध्यान से देखना मेरे पास क्या क्या बच रहा है, थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखूंगा तो मेरे पास बचा एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर multiplied with d y by d x, ठीक है, प्लस एक्स वाई क्योंकि पॉजिटिव है, और it is equal to minus one. अब माइनस वन को अगर यहां ले आओ तो आप लिखोगे एक्स प्लस वन का होल एक्स स्क्वायर प्लस वन, माफ कीजिएगा, तो आपने लिखा x square plus one multiplied with d y by d x plus x y minus one की जगह अब हो जाएगा plus one is equal to zero. Clear है ये? क्या यही मुझे प्रूफ करना था? हाँ जी sir, x square plus one into d y by d x plus x y plus one is equal to कितना sir? It is equal to one, it is equal to zero, sorry, into यहाँ पे लिख दिया मैंने d y by d x, मैं लाइन को थोड़ा नीचे कर दूंगा, चिंता मत करो, ये हो जाएगा प्लस। चलिए, तो प्रोबेबली यहाँ पे आपका सवाल बड़े ही अच्छे तरीके से समाप्त। क्लियर है ये मामला? ठीक है, कैसे हमने सिंप्लीफाई किया, किसको किससे कैंसिल किया, कहाँ एलसीएम लिया, ये आपको बहुत अच्छे से समझ के चलना है। आई हैव मेड श्योर कि every step is there on the white board, black board sorry. अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार देख लीजिए, इजी सवाल था। अब मैं करूंगा स्क्रीन को क्लियर और हमारा ये क्वेश्चन होता है समाप्त। Let's move to our next question. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन एंड प्रोबेबली आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, जो कह रहा है हमसे कि यदि y is something like this तो आपको बताना, प्रूव करना है कि ये जो dy by dx का पूरा सेटिंग है ये वन के बराबर होगा। सॉल्व कैसे करेंगे इसको, देखो यहाँ पे ध्यान से कि अगर मैं इसको लिखूं कि y is equal to, ठीक है, अंडर रूट ऑफ ये है देखो log x ठीक है, प्लस अब यहाँ से अगर मैं आपको एक चीज बताऊँ कि एक काम करो जरा इसको कलर अलग कर लो, ठीक है, under root of log x plus under root of log x and so on till infinity. अब ये मैंने कलर अलग क्यों करा है, क्योंकि इसको अगर मैं ये जो हमने लिखा है अलग कलर से इस पर्टिकुलर चीज के साथ कंपेयर करूँ तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि ये दोनों y ही हैं, मतलब ये जो अंदर है। तो what would I get as a result is कि y is equal to under root of log x plus plus how much, सब प्लस और यहाँ पे आ जाएगा y। ये वाला जो क्वेश्चन है ये या ऐसे वाले जितने क्वेश्चन है वो सब इसी पैटर्न में फॉलो होते हैं, इसी पैटर्न में सॉल्व होते हैं कि आप क्योंकि इन्फिनिटी तक जा रहा है तो आप कितने भी ऐड कर सकते हो, तो आप उसी टर्म में सेम चीज को इंट्रोड्यूस कर देते हो। Now what would be your next step, तो सर हम बोलेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, यानी स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। अभी मैं डिफरेंशिएट नहीं कर रहा हूं, अभी मैं स्क्वायर कर रहा हूं दोनों साइड्स का। वी गेट क्या मिलेगा हमें, तो सर हमें मिलेगा यहां से अगर हम स्क्वायर कर देंगे तो y square is equal to log x plus y। इतना क्लियर है जी सर। ये आपका आ गया इक्वेशन। अब इसको आप डिफरेंशिएट करोगे with respect to x and probably आपको आसानी से मिल जाएगा आपका answer. So differentiating both sides, पहले आपने स्क्वायर किया, अब आप डिफरेंशिएट कर रहे हैं both sides with respect to x, we get. अब क्या मिलेगा आपको, देखो इतनी कोई खास दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही आसानी से आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। जैसे y स्क्वायर की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले पावर होती है डिफरेंशिएट, तो वो हो जाएगा टू वाई इंटू वाई का differentiation d y by d x. इतना क्लियर है, तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड डिफरेंशिएट हो गया। अब यहाँ पे आप देखोगे this is equal to log x का differentiation one by x and y का differentiation d y by d x. ये ठीक है जी सर। चलिए अब dy by D x वाली सारी टर्म्स को एक तरफ ले आओ, तो two y into d y by d x minus d y by d x is equal to one by x. अब आप अगर कॉमन ले लेंगे तो आपको क्या मिलेगा सर, हमें मिलेगा टू वाई माइनस वन, जिसमें से हमने कॉमन लिया है dy by D x को, ठीक है। तो ये टू वाई के साथ था पूरा आ गया, वहाँ पूरा का पूरा dy by D x आया तो आपको मिला वन, और this would be equal to one upon x. Clear है ये मामला जी सर। अब आप क्या करेंगे सर, अब ये मल्टीप्लीकेशन में ये भाई साहब साइड चेंज करेंगे तो ये भी मल्टीप्लीकेशन में आ जाएँगे, तो आप लिखोगे x into Two y minus one into d y by d x is always equal to how much sir? It is equal to one. ये क्लियर हो गया जी सर। क्या हमारा सवाल समाप्त हुआ? हाँ जी सर, इसमें तो कुछ खास दिक्कत आई नहीं। देखा, अगर आप लोग कॉन्फिडेंस के साथ सही कॉन्सेप्ट्स को लेते हुए चलेंगे तो कभी दिक्कत नहीं आएगी। इसमें क्या नया कॉन्सेप्ट सीखा कि जब ऐसा कुछ इन्फिनाइट पैटर्न हो तो आप जहां से कहानी शुरू करते हैं उसको कहानी के बीच में ले आते हैं और मामला आपका बहुत सिंपल हो जाता है। चलिए स्क्रीन करेंगे अपन क्लियर। ये था हमारे सेशन का last question probably, and yes we are coming towards the end. लेकिन सेशन एंड करने से पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो सुन के जाना ध्यान से। सबसे पहली बात तो ये, आपको ये पता है कि अपना बढ़िया सा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है Magnet Brains. अगर आपने अब तक उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे भैया। क्या है कि आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और आपको पता रहेगा आपके टीचर ने कब कौन सा सेशन अपलोड करवाया है या हमारे चैनल ने अपलोड किया है, और आप इजीली उनके साथ पढ़ पाएंगे, आप अप टू डेट रहेंगे। सेकेंड थिंग, अब आपको भी पता है कि हमारे चैनल पे मोर देन 40,000 वीडियोस हैं, तो इतने सारे वीडियोस के ज्ञान के महासागर में कई बार हमारे विद्यार्थी थोड़ा गुम सा जाते हैं कि उनको उनके काम के सेशंस सही समय पे नहीं मिलते हैं। उसका बेस्ट इलाज क्या है कि हमारा ऐप और वेबसाइट बना हुआ है, काफ़ी विद्यार्थी इसको यूज़ भी कर रहे हैं। अगर अब तक आपने यूज़ करना शुरू नहीं किया है तो कृपा करके यूज़ करना शुरू कीजिए। It is very good in terms of how we have categorize the videos. कैसे हमने वीडियोस को यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवाइड किया है, class wise, then stream wise. उसके बाद फिर स्ट्रीम के अंदर भी अगर आप जाएंगे तो हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट, हर एक पर्टिकुलर चैप्टर का आपको यहाँ क्लासिफिकेशन मिल जाएगा। टाइप ऑफ वीडियोस भी हमने क्लासीफाई कर दिए कि वो ncert सॉल्यूशन है कि कॉन्सेप्ट वीडियो है कि वन शॉट रिवीजन है कि एमसीक्यू सीरीज है, वो सब आपको यहाँ पे बहुत ही इजीली एक्सेसिबल हो जाएगा विद इन मतलब विद इन सेकेंड्स आप वीडियोस को ढूंढ पाएंगे। देन अगर आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को अब तक फॉलो नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ इन्हें भी फॉलो कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं बहुत सारे फन लर्न सेशंस एंड यहीं पे आपको डिलीवर किए जाते हैं important messages and notification circulars जो कि बोर्ड द्वारा रिलीज किए जाते हैं उनके केयरफुल इवैल्यूएशन के बाद। मतलब ऐसे रैंडमली न्यूज़ नहीं दे देते हम लोग, पूरा न्यूज़ को इवैल्यूएट करके फिर आप तक पहुंचाते हैं सिंप्लीफाइड मैनर में। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप हमारे E-Notes और ई बुक्स को प्रोक्योर करना चाहते हैं तो हम आपके पास दो सरल रास्ते हैं। रास्ता क्रमांक एक, हमारे यहाँ पे जो आप देखेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें एक लिंक दिया होगा, उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप सीधे हमारे नोट्स एंड ई बुक्स वाले सेक्शन पे पहुंच जाएंगे और वहां से इजीली चीज़ों को प्रोक्योर कर सकते हैं। रास्ता क्रमांक दो, हमारी वेबसाइट और ऐप पे आपको डायरेक्टली ग्रैब E-Notes का एक बटन दिया गया है। जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तब भी आप सीधे लैंड करेंगे हमारे ग्राफ, हमारे E-Notes और बुक्स वाले सेक्शन पे, जहां से आप इजीली चीज़ों को प्रोक्योर कर सकते हैं विदाउट मच हसल। तो बहुत सिंपल प्रोसेस बना के रखा है हमने, बस आप एक बार चेक तो कीजिए। अब हमारे सारे वर्टिकल्स आपको regularly high quality education provide कराते रहेंगे, इस बात की जिम्मेदारी पूर्णतः हमारी है, आप इसकी चिंता बिल्कुल ना करें। आप बस पूरी शिद्दत लगन मेहनत से पढ़ाई कीजिए, क्योंकि भैया आपकी फ़ोटो भी यहाँ आएगी अगर आप अच्छे रिजल्ट्स लाएंगे, और वो तभी आएंगे जब आप पूरी शिद्दत लगन से मेहनत करेंगे। क्योंकि यहाँ पे अगर आपकी तस्वीर आएगी तो ना आपके, न सिर्फ आपके माँ बाप बल्कि हम भी बहुत प्राउड फील करेंगे दैट हमारे स्टूडेंट्स इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इसी के साथ आज के सेशन को ख़त्म करेंगे। आप अपनी तबीयत का बहुत ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, माँ बाप की सेवा करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली को सपोर्ट करें। Take very good care of your health. See you soon, bye bye, take care.